Hello friends, welcome back to my YouTube channel legal and social awareness. मैं KarimAhmad siddiqui advocate. साथियों, आपको पता है कि 1 जुलाई सन 2024 से तीन नए कानून लागू हो चुके हैं और इन तीनों कानूनों ने सालों से चले आ रहे Indian penal code, criminal procedure code और इंडियन एविडेंस एक्ट का स्थान लिया है। CrPC जो पहले से कानून चल रहा था, दंड प्रक्रिया संहिता, उसकी एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही महत्वपूर्ण धारा है 156 सब क्लास 3। 156 सब क्लास 3 के बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, आई बटन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक क्लिक करके देख सकते हैं। 156 सब क्लास 3 में यह प्रावधान दिया गया है, मैं ब्रीफ में आपको बता दूं कि जब किसी कॉग्निजेबल ऑफेंस के कमिट होने के बाद हम पुलिस स्टेशन जाते हैं और पुलिस हमारी एफआईआर दर्ज नहीं करती है, तो मजिस्ट्रेट को यह पावर दिया गया है, जो मजिस्ट्रेट 190 CrPC के तहत संज्ञान लेने के लिए एम्पावर्ड होता है, वह मजिस्ट्रेट भी इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर कर सकता है। आज के इस एपिसोड में बात करने जा रहा हूं कि सेक्शन 156 सब क्लास 3 CrPC यानी एक सौ छप्पन तीन दंड प्रक्रिया संहिता के स्थान पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की कौन सी धारा है और एक सौ छप्पन तीन CrPC और जो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक सौ छप्पन तीन के स्थान पर आई है, इन दोनों में क्या कोई सिमिलरिटी है, क्या बड़ा बदलाव किया गया है या कोई बदलाव नहीं किया गया है, इस बारे में आज के एपिसोड में बात करने जा रहा हूं। बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है, जरूर आपके काम आएगी। किसी भी तरीके से कोर्ट कचहरी से आपका अगर कोई संबंध रहता है तो जानकारी आपके काम आएगी। अगर आप किसी तरीके की किसी जुडिशरी से संबंधित एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप ये वीडियो आपको देखना चाहिए। तो साथियों जुड़े रहे आखिर तक, देखते हैं कि इस संबंध में संपूर्ण जानकारी क्या है। साथियों, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 156 का स्थान लिया है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक सौ पचहत्तर, वन सेवेंटी फाइव ने। अब देख लेते हैं कि इन दोनों धाराओं में क्या फर्क है। धारा 156 का सवाल है जहां तक दंड प्रक्रिया संहिता की, उसमें तीन उपधाराएं हैं। धारा 175 भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में चार उपधाराएं हो गई हैं। 156 दंड प्रक्रिया संहिता की उपधारा 1 और 175 भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की उपधारा 1 में किसी तरीके का कोई बदलाव नहीं है, सिर्फ प्रोविजो जोड़ा गया है, प्रोवाइड किया गया है। 156 में कहा जाता है कि संज्ञेय अपराधों में जो एफआईआर दर्ज होती है उस एफआईआर में विवेचना करने का पावर एक सौ छप्पन वन के तहत पुलिस अधिकारी को दिया जाता है।
उसी तरीके से 175 वन में भी भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा संज्ञेय अपराधों में विवेचना करने की शक्ति पुलिस अधिकारी को दी गई है। लेकिन जो एक बदलाव हुआ, सबसे पहला बदलाव वह हुआ कि इसमें प्रोविजो जोड़ा गया और प्रोविजो में यह कह दिया गया कि अपराध की प्रकृति और गंभीरता पर विचार करते हुए पुलिस अधीक्षक उप पुलिस अधीक्षक को मामले की विवेचना सौंप सकता है। तो यह तो एक पहला बदलाव हुआ। 156 के स्थान पर जो धारा 175 वन, 175 वन में प्रोविजो जोड़ दिया गया, जबकि 156 वन में किसी तरीके का प्रोविजो नहीं है। अब देख लेते हैं कि 156 दो जो उपधारा है उसके स्थान पर कोई बदलाव हुआ है कि नहीं। साथियों, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 156 की उपधारा 2 यह कहती है कि कोई भी पुलिस अधिकारी जो विवेचना करता है, जिसको कि 156 वन में विवेचना की शक्ति मिली हुई है, तो इस शक्ति को लेकर के किसी तरीके का कोई सवाल नहीं उठाया जाएगा। ठीक उसी तरह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 की धारा 175 दो सेम बात कहती है, बिल्कुल डिटो है, किसी तरीके का बदलाव नहीं है। अब आते हैं एक सौ छप्पन तीन, जो बहुत ही पॉपुलर धारा है। एक सौ छप्पन तीन ये कहती है कि जो मजिस्ट्रेट 190 CrPC में एम्पावर्ड है वह विवेचना का आदेश कर सकता है। किस तरीके की विवेचना? जो एक सौ छप्पन वन के तहत की जाती है CrPC में। इसके स्थान पर जो एक सौ पचहत्तर तीन है, एक सौ पचहत्तर तीन में जो सबसे बड़ा बदलाव किया गया कि मजिस्ट्रेट एप्लीकेशन के साथ साथ एफिडेविट भी लेगा। हाँ दोस्तों, जो एक सौ पचहत्तर तीन की एप्लीकेशन होगी, जो पहले एक सौ छप्पन तीन हुआ करती थी, उसमें एप्लीकेशन के साथ साथ एफिडेविट भी लेगा और एफिडेविट और एप्लीकेशन पे मजिस्ट्रेट विचार करेगा और यह विचार करेगा कि इसमें किसी तरीके की जांच की आवश्यकता तो नहीं है, इंक्वायरी की आवश्यकता तो नहीं है। अगर मजिस्ट्रेट ये समझता है जांच विचार करने के उपरांत एक सौ पचहत्तर तीन की एप्लीकेशन पे कि इसमें जांच की आवश्यकता है, तो मजिस्ट्रेट जांच का आदेश दे सकता है दोस्तों, जबकि एक सौ छप्पन तीन में इस तरीके का कोई प्रावधान नहीं दिया गया है। तो ये एक बहुत बड़ा बदलाव हुआ कि एक सौ छप्पन तीन के स्थान पर जो धारा आई है BNSS की एक सौ पचहत्तर तीन, एक सौ पचहत्तर तीन में अब आपको एफिडेविट देना होगा और उस एफिडेविट में क्या लिखना होगा जो एक सौ तिहत्तर चार में है। एक सौ तिहत्तर चार BNSS में है कि आपकी एप्लीकेशन थाने में आपने दी, आपकी एफआईआर नहीं दर्ज हुई, तो फिर आपने पुलिस के वरिष्ठ अधिकारियों को दी, सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस को। तो ये सारी बातें एक सौ पचहत्तर तीन के एफिडेविट में लिखनी होंगी कि कब आप थाने गए, किस तरीके से गए, पर्सनली गए या डाक से दी, कब आप पुलिस के सीनियर अधिकारियों को गए, पर्सनली मिल के दिया या रजिस्टर्ड डाक से भेजा, इन सारी बातों को 175 तीन के एप्लीकेशन के साथ जो एफिडेविट होगा उसमें लिखना होगा। अब इसके साथ साथ एक और जो बहुत बड़ा बदलाव हुआ कि इसमें एक नई उपधारा जोड़ी गई 175 चार, जबकि 156 में कोई भी उपधारा एक सौ पच-, एक सौ छप्पन चार नहीं है। तो अब देख लेते हैं कि 175 चार जो धारा है उसमें क्या प्रावधान दिए गए हैं। साथियों, वीडियो में यहाँ तक की दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते चले, और अगर आप चैनल में नए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन हिट करके ऑल पे ज़रूर सेट कर दें। तो अब देखते हैं कि BNSS की धारा एक सौ पचहत्तर चार, एक सौ पचहत्तर चार में यह जोड़ा गया है कि अगर कोई प्रवाद किसी सरकारी कर्मचारी के खिलाफ प्राप्त हुआ है एक सौ पचहत्तर तीन में, जो एक सौ छप्पन तीन की जगह आई है, तो ऐसे प्रवाद पर और जो उस पर एलिगेशन लगाए गए हैं वो उस गवर्नमेंट सर्वेंट के ड्यूटी के दौरान की घटना है, कर्तव्यों के निर्वहन के दौरान, तो पहले तो वरिष्ठ अधिकारियों से मजिस्ट्रेट रिपोर्ट मांगेगा। एक सौ पचहत्तर चार में दो क्लॉजेज दी गई हैं, क्लॉज ए और क्लॉज बी। क्लॉज ए में कहा गया है कि वरिष्ठ अधिकारी से उसके ऑफिस के रिपोर्ट मांगेगा मजिस्ट्रेट। इसके बाद क्लॉज बी में कहा गया है कि पब्लिक सर्वेंट के बयानों पर विचार करने के उपरांत ही मजिस्ट्रेट को अगर लगता है कि इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर करना चाहिए तो इन्वेस्टिगेशन का आदेश पारित करेगा, अन्यथा पारित नहीं करेगा। साथियों, मैं समझता हूं कि इस तरीके का जो बदलाव है धारा एक सौ पचहत्तर तीन और एक सौ पचहत्तर चार, यह बदलाव सही नहीं है। I am not agree with this changes. इससे क्या होगा कि डिले होगा मामला। जांच के आधार पर पुलिस अधिकारी दोनों पक्षकारों को प्रताड़ित कर सकते हैं। पुलिस को ज़्यादा शक्तियां दी गई हैं। हम तभी, कोई भी व्यक्ति तभी मजिस्ट्रेट के न्यायालय में जाता है जब पुलिस में उसकी एफआईआर दर्ज नहीं की जाती है। ऐसी स्थिति में अब उसको मजिस्ट्रेट के न्यायालय से भी जल्दी रिलीफ मिलने की संभावनाएं नहीं हैं। और मैं यहाँ पर यह भी आपको बताता चलूँ, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि अगर आपका मामला 420 से रिलेटेड है, धोखाधड़ी 420 लेन देन से संबंधित है, तो उस मामले में आपको यह भी एफिडेविट में लिखना होगा कि हमारे बीच में कोई सिविल केस पेंडिंग है कि नहीं पेंडिंग है। तो इस तरीके से ये बदलाव हुआ है। एक सौ छप्पन तीन CrPC की जगह 175 धारा आ गई। 175 तीन में अब एप्लीकेशन कोर्ट में मजिस्ट्रेट के न्यायालय में विवेचना के लिए देनी पड़ेगी। साथ ही मैं समझता हूँ कि जानकारी आपके ज़रूर काम आएगी। जानकारी कैसे लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य एपिसोड में कानून की कुछ अन्य जानकारियों के साथ। तब तक कानून की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए देखते रहें legal and social awareness.